भारत में तकनीक का लगातार विकास हो रहा है। ऐसे में आए दिन हम अपने तकनीक में नए नए बदलाव को देखते हैं। देश में तकनीक के क्षेत्र में हुए तमाम बदलावों में संचार के क्षेत्र में हुआ बदलाव एक क्रांति के रूप में देखा जाता है। साल दो हज़ार पाँच के बाद से देश में संचार के क्षेत्र में मानो क्रांति सी आ गई हो। हर किसी के पास मोबाइल हो गया, हर किसी के पास इंटरनेट जैसी सुविधा हो गई, जिसके बाद से अपनी इच्छा के अनुसार चीज़ों को देख सकते हैं और लिख सकते हैं। लेकिन इसी तकनीक बदलाव के बीच में देश में एक और नई पीढ़ी का आगमन हो गया, जिसमें अब हम लोग फाइव जी के नाम से जानने लगे हैं। इससे पहले हम लोग फोर जी के ज़माने में थे या कहें कि हैं, लेकिन अब तकनीक के इस ज़माने में एक नई पीढ़ी का विकास हुआ और हम फाइव जी के ज़माने में आ गए हैं। हम इस वीडियो में आगे जानेंगे कि जी का मतलब क्या होता है। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं देश में जिस बात की धूम मची है फाइव जी के बारे में। लेकिन जब फ़ोन का चलन शुरू हुआ था उस समय देश में फाइव जी नेटवर्क की शुरुआत नहीं हुई थी, लेकिन अब इसकी शुरुआत हो गई है। ऐसे में अब देखने वाली बात यह है कि आपके पास जो फाइव जी फ़ोन है उसमें जी यानी कि फाइव जी नेटवर्क सपोर्ट करता है या नहीं। आपको बता दें कि पिछले दिनों देश में फाइव जी की नीलामी को लेकर बोलियां लगी थी, जिसमें एक दशमलव पाँच करोड़ की बोली लगी। इसमें जो कंपनियां बोली लगा रही थी उसमें रिलायंस, भारतीय एयरटेल, वोडाफोन आइडिया और अडानी के ग्रुप, जो एक तरह से कह लें कि चार प्रमुख कंपनियां जो थी इसमें निवेश कर रही थी। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि बहुत ही जल्द देश में फाइव जी की शुरुआत हो सकती है। हमने आपको पहले ही बताया था कि कई ऐसी मोबाइल कंपनियां हैं जो कि यह दावा कर रही है कि फाइव जी सपोर्ट करने वाले फ़ोन का निर्माण कर रहे हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं आपका फ़ोन फाइव जी सपोर्ट करता है या नहीं। इसको जानने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। एंड्रॉयड फ़ोन की सेटिंग में जाना होगा, उसके बाद नेटवर्क और इंटरनेट विकल्प पर आपको क्लिक करने होंगे। उसके बाद मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करें। इसके बाद आपका पसंदीदा नेटवर्क भी चुने। अब यहाँ पर आपको सपोर्टेड डिवाइस दिखाने लगेगा। यहाँ पर आपको two G, three G, four G और फाइव जी दिखाई देगा। अगर आपके फ़ोन में फाइव जी दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है कि आपका फ़ोन फाइव जी है और यह फाइव जी नेटवर्क को भी सपोर्ट करेगा। फाइव जी का एक दूसरा तरीका यह भी है, यानी कि इस पूरे मॉडल को देखने का एक दूसरा तरीका यह भी है कि आप उस कंपनी के ऑफिशियल साइट पर जाएं जहां संबंधित कंपनी का लगभग फ़ोन है, इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। ऐसे में आप अपने डिवाइस से जुड़ी हुई जानकारी को देख सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कि आपने जो फ़ोन खरीदा है उस संबंधित कंपनी के वेबसाइट पर जाएं, वहां जाने के बाद आपने जो फ़ोन खरीदा है उसको सर्च करें, उसमें देखें और उसमें अब पता चलेगा कि आपके फ़ोन पे जो है किस किस तरह का फीचर है, साथ ही यह फ़ोन जो है फाइव जी सपोर्ट करता है या नहीं। ये दो अलग अलग तरीके हैं। मान लिया जाए आप किसी नए फ़ोन को खरीदें, यह फाइव जी है या नहीं, इसके बारे में तुरंत आप देख सकते हैं। जब आप फ़ोन को खरीदने जाएंगे तो आपके जो वो डिब्बा मिलेगा फ़ोन के साथ, उस फ़ोन से जुड़ी हुई कई तरह की जानकारियाँ उसमें साझा की जाती है। ऐसे में आप फाइव जी बैंडेड चेक करेंगे। यहाँ पर आप बॉक्स में रेडियो इन्फॉर्मेशन वाला सेक्शन में एन आर यानी कि न्यू रेडियो या फिर S A slash N S A five G band दिखेगा। देश में फाइव जी की शुरुआत होने के बाद से कई नेटवर्क प्रोप्राइजर कंपनियां अपनी फाइव जी नेटवर्क को रोल आउट कर रही है। ऐसे में अगर आप महंगा फ़ोन खरीदते हैं जो कि फाइव जी सपोर्ट करता हो, लेकिन आपके पास जो सिम कार्ड है उस बात के ध्यान रखने की ज़रूरत है कि वह भी जो है फाइव जी सर्विस दे रहा है या नहीं। ऐसे में अगर वो सिम का जो कंपनी है वो फाइव जी सपोर्ट नहीं कर रहा है, यानी कि फाइव जी सेवा नहीं दे रही है, तो फिर फाइव जी फ़ोन रखने से क्या मतलब। तो ऐसे में आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि फाइव जी फ़ोन अगर आपके पास है तो वो कंपनी जो है, जो सिम की कंपनी है, वो भी जो है आपको फाइव जी सुविधा देती हो। आपने शुरुआत में वीडियो में आपको बताया कि जी का मतलब क्या होता है, तो जी का मतलब होता है एक जनरेशन, जैसे कि two G, three G, two G के ज़माने में थे, फिर जब हम आए तो थ्री जी के ज़माने में आए, फिर आए तो फोर जी, जिसमें हम अभी है वर्तमान में ज़्यादातर फ़ोनें जो है वो फोर जी सपोर्ट करती है। लेकिन अब जो है फाइव जी का ज़माना आने वाला है। बस कुछ ही दिनों के बाद जो है एक नई पीढ़ी में हम होंगे, एक नए डेटाबेस के साथ होंगे, एक नई रफ्तार के साथ होंगे और इंटरनेट की स्पीड जो है वो बढ़ने वाली है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।